हे commercians, सो यार आई होप तुम्हारी CUET की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। एंड यहाँ पर तुम्हारी प्रैक्टिस और प्रोग्रेस को बढ़ाने के लिए मैं तुम्हारे लेकर के आया हूँ ACCOUNTS का मॉक टेस्ट। ACCOUNTS का मॉक टेस्ट यार हम लोग साथ में पूरा सॉल्व करने वाले हैं। तो जैसे हम लोग इस मॉक टेस्ट को कर रहे होंगे तो यहाँ पर तुमको वीडियो को पॉज कर देना है, उस क्वेश्चन को अपनी कॉपी में सॉल्व करना है, 45 सेकेंड्स के अंदर सॉल्व करना है और यहाँ पर जल्दी से तुमको आंसर देख लेना है, तो तुम्हारा ऑन एंड ऑन हो सकता है। तो तो तुम 10 क्वेश्चन एक साथ करके फिर एक बार में चेक कर सकते हो, मैं भी ऐसे ही सॉल्व करता हूँ, ठीक है। इसके अलावा यार वीडियो बहुत दिन बाद आ रही है, उसका रीज़न ये है कि मैं चाहता था कि यार तुम लोग सारे चैप्टर्स को बहुत अच्छे से पहले कंप्लीट कर लो और फिर लास्ट के डेज में मैं तुमको मॉक टेस्ट दूँ ताकि यहाँ से तुम्हारी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो जाए। तो यार मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए एंड सब्सक्राइबर्स भी बहुत सारे बढ़े हुए हैं, नए लोग भी आए हैं, तो यहाँ पर तुम लोग जितनी भी प्रॉब्लम्स है अपनी कमेंट सेक्शन में यहाँ पर पोस्ट कर सकते हो। और ये जो पीडीएफ है ये तुमको मैं ड्राइव पर डाल करके यहाँ पर वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा। और अगर तुमको और ऐसे पीडीएफ्स चाहिए हैं तो तुम हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पर तुमको सारी updates and free content and मेरी फ्री क्लासेस भी मिल जाएंगी। तो चलो यार जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सारे कॉन्सेप्ट्स को या फिर सारे MCQs को यहाँ पर ख़त्म करते हैं। ओके, जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पर, that is donation can be. तो यहाँ पर डोनेशन क्या है, क्या वो एक जर्नल डोनेशन है, स्पेसिफिक डोनेशन है, both A and B, none of these. तो हम सब लोग जानते हैं कि डोनेशन यहाँ पर जर्नल भी होता है, स्पेसिफिक भी होता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है that will be both A and B, तो सी हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देन सेकंड हो जाता है receipts and payments account generally shows. तो यहाँ पर क्या शो करता है, debit balance, credit balance, surplus and deficit या फिर कैपिटल फंड। तो यार हम सब लोग जानते हैं कि यहाँ पर जो रिसीप्ट्स एंड पेमेंट्स अकाउंट है उसका जो बैलेंस होता है वो हमेशा डेबिट होता है। डेबिट क्यों होता है? क्योंकि भाई ये कैश अकाउंट से मिलकर के बनता है और कैश हम सब लोग जानते हैं डेबिट तो ऑफकोर्स ये बात है एसेट है तो डेबिट ही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर मेरे पास थर्ड क्वेश्चन आ जाता है जिसमें बोला गया है कि यहाँ पर मेरा जो डेबिट बैलेंस है in receipts and payments account that is shown as अस्सी हज़ार रुपये। तो अस्सी हज़ार रुपये का मेरा debit balance receipts and payments account में शो कर रहा है। अब यहाँ पर जो सब्सक्रिप्शन है वो नौ हज़ार छः सौ की है, जिसमें से तीन हज़ार रुपये नेक्स्ट ईयर की है। तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा ब्रेक डाउन करता हूँ। तो अस्सी हज़ार रुपये का मेरा जो है टोटल बेसिकली हमारा सब्सक्रिप्शन आया है, ठीक है। इसमें से नौ हज़ार छः सौ जो है वो टोटल है इस साल की, लेकिन इसमें से देखो क्या बोला, इसमें से तीन हज़ार रुपये नेक्स्ट ईयर की है, तो तीन हज़ार रुपये मैं नेक्स्ट ईयर का माइनस कर दूंगा। हमेशा याद रखना सब्सक्रिप्शन के क्वेश्चन जब भी आप करते हो तो सिर्फ करंट ईयर की चीज़ें ही प्लस होती हैं, नेक्स्ट ईयर की सारी माइनस हो जाती हैं। तो यहाँ पर मैं नौ हज़ार में छः हज़ार छः सौ, तो इसका आंसर हो जाएगा एट्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड। तो यहाँ पर जो डी ऑप्शन है एट्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड का, वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैंने सब्सक्रिप्शन की भी एक वीडियो बना करके रखी है, तो मैं उसको टैग कर दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन पे भी दे दूंगा। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, उसको जाके देख सकते हो अगर नहीं समझ में आया हो तो।
Where a partner is entitled to interest on capital contributed by him, such interest will be payable. तो यहाँ पर क्या इंटरेस्ट पेबल किया जाता है? Out of profits, out of capital, both A and B and none of these. तो हम सब लोग जानते हैं कि जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होता है वो एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट होता है। इसको मैं लिख के बता देता हूँ, स्पेलिंग गलत हो सकती है बट ठीक है, एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट्स होता है, यानी कि हमेशा प्रॉफिट के थ्रू दिया जाता है। प्रॉफिट होगा तभी हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे, वरना नहीं देंगे। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हमारा out of capital, sorry out of profits हो जाता है। ठीक है, तो फोर्थ का हमारा ए ऑप्शन हो जाएगा। तो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है फिफ्थ वाला, that is A B C are sharing profit and losses equally. तो यहाँ पर सब profits and losses equally share हो रहे हैं। ए ने यहाँ पर चार हज़ार रुपये बिगनिंग ऑफ एवरी मंथ किया, यानी कि हर मंथ के बिगिनिंग पर फॉर सिक्स मंथ्स। तो यहाँ पर छः महीनों के लिए देखो बहुत ध्यान से समझना, सिक्स मंथ्स के बिगिनिंग पर इसने हमेशा एक तारीख को चार हज़ार रुपये विड्रू करे हैं। तो यहाँ पर हमको कैलकुलेट करना है एक ही ड्राइंग्स को फाइव परसेंट पर एनम। तो देखो इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे, बहुत ही ईजी है, अच्छे से समझाता हूँ मैं तुम लोगों को। तो फोर थाउजेंड रुपीज़ सबसे पहले लिख दो, क्योंकि फोर थाउजेंड इसने किए विड्रू कितने महीनों के लिए किए हैं, छः महीनों के लिए, तो इंटू सिक्स हो जाएगा। इंटू आप करोगे rate that is five upon hundred जो कि दिया हुआ है, इंटू करोगे। अब यहाँ पर टाइम सेंसिटिविटी कैसे लगाओगे, तो अगर ये मेरा नॉर्मल क्वेश्चन होता यहाँ पर फॉर सिक्स मंथ्स नहीं दिया होता तो पूरे साल की ड्राइंग्स अपन बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ में हमेशा सिक्स पॉइंट फाइव लगाते हैं, मिडिल के लिए सिक्स लगाते हैं और फाइव पॉइंट फाइव लास्ट के लिए लगाते हैं, यानी कि एंड ऑफ द मंथ के लिए। पर मैं किसके लिए कैलकुलेट कर रहा हूँ, सिक्स मंथ्स के लिए। ये अपना बारह महीनों के लिए, बारह महीनों के लिए ये वाला लगता है। लेकिन अगर मुझे सिक्स मंथ्स की लगाना है तो मैं कैसे लगाऊंगा, यहाँ पर इसका आधा कर दो तो सिक्स का आधा हो जाएगा थ्री, इसमें पॉइंट फाइव बढ़ा दो तो थ्री पॉइंट फाइव और पॉइंट फाइव कर दो तो टू पॉइंट फाइव। ये ऐसे ही मैं देखता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव मेरा जो जाएगा टाइम सेंसिटिविटी लगेगी, और मेरा तो पूरा मिट गया। यहाँ पर फोर थाउजेंड मैंने किया था इंटू सिक्स इंटू अपना कितना था फाइव अपॉन हंड्रेड था, और इंटू हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। तो सिक्स वन ज़ा सिक्स टू ज़ा, सबसे पहले बात हंड्रेड से ये कट जाएगा और टू वन ज़ा, और यहाँ पर हो जाएगा कितना टू ट्वेंटी। तो यहाँ पर अपन को फाइव इंटू थ्री पॉइंट फाइव, तो मैं कैलकुलेटर यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मुझे यूज़ करना पड़ता है जल्दी करने के लिए। Three point five into twenty that will be three fifty rupees. तो यहाँ पर जो सी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आप इसको नॉर्मली यूज़ करोगे, बिल्कुल भी कैलकुलेटर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। देन नेक्स्ट तुम्हारा हो जाता है, एक बार इसको थोड़ा सा ऐसे, हाँ ठीक है, pick the odd one out. तो ऑड वन आउट को अपन को यहाँ पर पिक करना है। तो यहाँ पर rent of a partner, manager commission, interest on partners और इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स कैपिटल। कैसे करोगे? रेंट देखो ज़रा, रेंट एक चार्ज है प्रॉफिट्स के लिए, कंपलसरी पेमेंट है। मैनेजर कमीशन भी कंपलसरी पेमेंट है, पार्टनर्स लोन भी कंपलसरी पेमेंट है। लेकिन अगर इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स कैपिटल देखो, वो एक एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट है, जिसके कारण ये आपका ऑड वन हो जाता है। इसको आप ऐसे भी कर सकते हो कि रेंट, मैनेजर और इंटरेस्ट ऑन पार्टनर लोन तीनों ही पी एन एल अकाउंट में आते हैं, पर सिर्फ ये चीज़ है जो कि P N L appropriation account में आता है, ठीक है। तो ये आपका ऑड वन हो गया।
नेक्स्ट हो जाता है आपका क्वेश्चन दैट इज यहाँ पर which of the following method is used for, which of the following is our method of valuation of goodwill. तो यहाँ पर average profit, super profit, capitalised method या फिर ऑल ऑफ दीज। तो ऑफकोर्स ही बात है यहाँ पर करेक्ट आंसर आएगा ऑल ऑफ दीज, तीनों से आप गुडविल को कैलकुलेट कर सकते हो। Which of the following is not true in relation of goodwill, यानी कि आपको अगर गुडविल कैलकुलेट करना है तो कौन सी चीज़ ट्रू नहीं है। It is an intangible asset, ये तो मैं डायरेक्टली बोल सकता हूँ ट्रू है। It is a fictitious asset, it has a realisable value, none of the above. तो अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चे हो सकता है कि बी और सी ऑप्शन में कंफ्यूज हैं, पर मैं तुमको बताता हूँ इससे बाहर कैसे निकलना है। देखो यार, अगर गुडविल एक इंटेंजिबल एसेट है, एक बार तुमने इसको बोल दिया तो वो फिक्टिशियस कैसे ही हो सकती है, ठीक है। फिक्टिशियस का मतलब क्या होता है, जिसकी डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, जिस पे अपन अभी खर्चा करते हैं पर अपन को मिलता है बाद में उसका रिटर्न। तो समझ में आ रहा है, ये आता है फिक्टिशियस में। पर भैया यहाँ पर अगर तुमने एक बार उसको इंटेंजिबल एसेट बोल दिया तो फिक्टिशियस तो हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर तुम्हारा क्या हो जाएगा, या, यानी कि रॉन्ग यहाँ पर क्या हो जाएगा, फिक्टिशियस एसेट हो जाएगा। रियलाइज तो तुम करते ही हो, रियलाइजेबल वैल्यू होती है, रियलाइजेशन अकाउंट में डाल चुके हो उसको, ठीक है, तो रियलाइज तो करते हैं अपन उसको। नेक्स्ट हो जाता है यहाँ पर, अब अपन देखते हैं profits earned by business in the last five years are बारह हज़ार, तेरह हज़ार, चौदह हज़ार, अठारह हज़ार, दो हज़ार का लॉस है। Based on two years profit, two years का जो, सॉरी टू इयर्स का परचेज ईयर है, ये परचेज ईयर दिया गया, on the base of last five years profit value of goodwill will be. तो यहाँ पर बेसिकली हमको normal question average profit method से करना है, तो कुछ नहीं है, बारह हज़ार प्लस तेरह हज़ार करो यार, बारह हज़ार, देखो तुम लोग के साथ एक तो ये, अ, टैब में ना बहुत ही धीरे धीरे लिख रहा है ये, तो चौदह हज़ार और अठारह हज़ार हो गया, ठीक है। सबको ऐड अप कर दो तो यहाँ पर हो जाएगा अपना, अ, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, तो that will be fifty seven thousand. तो टोटल आंसर फिफ्टी सेवन आ रहा है। फिफ्टी सेवन थाउजेंड में से दो हज़ार का लॉस भी हुआ है, तो इसको भी तुम यहाँ पर माइनस कर दोगे, तो बेसिकली तुम्हारा आंसर आ जाएगा यहाँ पर कितना, fifty five thousand. Fifty five thousand upon five करोगे क्योंकि एवरेज प्रो निकाल रहे हो, तो एवरेज निकाल के ग्यारह हज़ार रुपये तुम्हारा एवरेज प्रॉफिट आ जाएगा। अब इसने परचेज ईयर कितना बोला है, टू ईयर्स का बोला है, तो इंटू टू कर दोगे तो यहाँ पर बाईस हज़ार रुपये तुम्हारा आंसर आ जाएगा। क्लियर है? बहुत जल्दी जल्दी मैंने जितना कोशिश किया, तुम इससे भी ज़्यादा जल्दी करने की कोशिश करो क्योंकि हो सकता है, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन पे आ जाते हैं। टेंथ क्वेश्चन तुम्हारा आ जाता है A B C are profit are partners sharing profit and loss in the ratio of five is to four is to one. If C acquires one fifth share from A then calculate sacrificing ratio. तो यहाँ पर अपन को सेक्रीफाइसिंग रेशियो यहाँ पर कैलकुलेट करना है ए का। तो यहाँ पर देखो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग है बात है इस पूरे के पूरे ऑप्शंस में। बहुत सारे जो पढ़े लिखे बच्चे होंगे वो क्या करेंगे, डायरेक्टली जा करके यहाँ पर कैलकुलेट करने लगेंगे कि भाई कितना इसने सेक्रीफाई किया। पर अगर अपन ऑप्शंस को देखते हैं, देखो ऑप्शंस को देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर लिखा है A sacrifice one by five, B sacrifice one by five, C sacrifice one by five. अब यहाँ पर क्वेश्चन को अपन एक बार थोड़ी ध्यान से पढ़ते हैं। इसने बोला है C acquires one fifth share from A. अब भाई अगर ए से लिया है तो ए ही यहाँ पर सेक्रीफाई करेंगे ना, बी और सी थोड़ी ना कर देंगे। तो करेक्ट ऑप्शन तुम्हारा डायरेक्टली ए हो जाता है। तो यहाँ पर प्लीज़ एक बार ऑप्शन को ज़रूर पढ़ें और फिर देखें एक्चुअल में क्या पूछा गया है। तो क्या पूछा गया है, क्या ऑप्शन दिया गया है, इसको पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है।
Sacrificing ratio can be calculated as, तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो को मैं कैसे कैलकुलेट करूंगा, new minus old, old minus new. तो देखो यार बहुत इंपॉर्टेंट है तुमको ये समझना कि अगर आप सेक्रीफाइसिंग रेशियो को कैलकुलेट कर रहे हो तो हमेशा ओल्ड माइनस न्यू ही लगता है, ठीक है। गेनिंग और ये तो लगेगा नहीं, ये तो अपने आप ही कट जाते हैं, तो ओल्ड माइनस न्यू ही होगा। और जब भी आप ओल्ड माइनस न्यू करते हो, देखो समझना बात को, ओल्ड माइनस न्यू करते हो तो जो भी आंसर प्लस में आएगा वो हमेशा सेक्रीफाई होगा, जो भी आंसर माइनस में आएगा वो हमेशा गेन होगा। ये चीज़ बहुत ध्यान रखना। लेकिन जब आप गेनिंग रेशियो लगाते हो, that is new minus old, तो जो भी आंसर आता है वो प्लस में आएगा वो गेन होगा, जो माइनस में आएगा वो सेक्रीफाई होगा। कहने का सिंपल मतलब है जब भी ओल्ड माइनस न्यू लगाओगे तो प्लस वाला आंसर हमेशा सेक्रीफाई होगा, न्यू माइनस ओल्ड लगाओगे तो प्लस वाला आंसर हमेशा गेन का होगा। ये बहुत काम आएगा आगे जाकर के, कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे इसमें, ठीक है। तो इसको अच्छे से क्लियर कर लेना। ओके, तो A and B are partners in a firm sharing profit and losses in two is to three. तो टू इज टू थ्री में यहाँ पर, अ, प्रॉफिट एंड लॉसेज शेयर कर रहे हैं with effect on first April 2022, ठीक है। They decide to share profit and losses equally, what will be B's gain and और सेक्रीफाइस। तो हमको यहाँ पर बी का गेन या फिर सेक्रीफाइस निकालना है। अब देखो यहाँ पर सेंस बन रहा है कि टू इज टू थ्री में करते हैं और यहाँ पर हमको, अ, इक्वली यहाँ पर किया गया है, तो यहाँ पर थ्री अपॉइंट फाइव हो जाएगा बी का, और इसमें से इसने कितना किया है, ओके, तो यहाँ पर माइनस बस करना है ना हमको, ओके, तो ओल्ड माइनस न्यू किया है। देखो मैंने ओल्ड रेशियो को न्यू रेशियो से माइनस किया, तो न्यू रेशियो इसका वन अपॉइंट टू ही रहेगा क्योंकि दो ही पार्टनर्स हैं, ठीक है। ये आपका चेंज इन पी एस आर का क्वेश्चन है, तो यहाँ पर कुछ नहीं है, टेन हो जाएगा, फाइव टू ज़ा टू थ्री ज़ा सिक्स और टू फाइव ज़ा फाइव वन ज़ा फाइव, तो यहाँ पर आ जाएगा वन अपॉइंट टेन आंसर। अब देखो मैंने ओल्ड माइनस न्यू किया है जो कि मैंने पिछले क्वेश्चन में समझाया था, तो one by ten positive answer आया है। अब अगर पॉजिटिव आंसर आया है तो यहाँ पर क्या कर रहा होगा, सेक्रीफाई कर रहा होगा, तो यहाँ पर वन बाई टेन से सेक्रीफाई कर रहा है, तो D is your right answer. Clear है बात, आगे बढ़ते हैं। Which among the following adjustment is required at the time of admission of a new partner, ठीक है, देख लेते हैं। तो यहाँ पर computation of new P S R, ठीक है, एडजस्टमेंट ऑफ गुडविल रिवैल्यूएशन, तो ऑफकोर्स ही बात है ऑल ऑफ दीज यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। आशा एंड निशा, अब यहाँ पर आशा और निशा जो है वो शेयर कर रहे हैं प्रॉफिट एंड लॉसेस को टू इज टू वन में। आशा का जो सन है आशी, आशीष, वो यहाँ पर आया है वन बाय फोर शेयर के लिए, of which one eighth was gifted by Asha to her son. तो देखो यहाँ पर डायरेक्टली कर लेते हैं, टू इज टू वन इनका ओल्ड रेशियो है। आशा का जो सन है आशीष वो आया है वन फोर्थ शेयर के लिए, तो ये जो वन फोर्थ शेयर के लिए आशीष आया है, इसको यहाँ पर जो आशा है, आ, आशा ने इसको वन एट्थ, हाँ जो आशा थी उसने इसको इसमें से वन एट्थ दिया है और बाकी का जो रिमेनिंग शेयर है वो निशा ने दिया है, ठीक है। ये मेरे को समझ में आ गया था, निशा ने बाकी का रिमेनिंग शेयर दिया है। और यहाँ पर गुडविल जो है चालीस हज़ार की वैल्यू हुई है। हमको यहाँ पर निकालना है कि कितनी गुडविल जो है वो ओल्ड पार्टनर्स में जाएगी। देखो बहुत ईजी है इस क्वेश्चन को करना, बस इतना समझ लो वन फोर्थ में से वन एट्थ आशा ने दिया है, बाकी का इसने दिया है। तो बाकी का रिमेनिंग निकालने के लिए मैं वन बाय फोर में से वन बाय एट को माइनस कर दूंगा, तो यहाँ पर ऑफकोर्स ये बात है वन बाई एट ही आएगा, पर करके एलसीएम करके देखो तो वन बाई एट ही आएगा। ये लॉजिक सी बात है, तुम लोग निकाल सकते हो। तो यहाँ पर सिंपल सी कहने की बात है कि वन बाय फोर में से वन बाई एट आशा ने दिया है और वन बाई एट यहाँ पर आ, कौन है, निशा ने दिया। तो आशा और निशा दोनों ने वन बाई एट दिया है। तो यहाँ पर सेक्रीफाई दोनों कितना करेंगे, वन बाई एट से करेंगे, तो यानी कि सेक्रीफाइसिंग रेशियो कितना हो गया, one by eight one by eight, तो वन इस टू वन आपका सेक्रीफाइसिंग रेशियो हो गया। ये पहली चीज़ समझ जाओगे तो आधी चीज़ वहीं क्लियर हो गई। बस अब कुछ नहीं है, गुडविल यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो गुडविल पूरी फर्म की चालीस हज़ार है, पर अगर मैं आशीष की निकालता हूँ तो वन बाई फोर यहाँ पर कर देंगे, आंसर आ जाएगा दस हज़ार रुपये, यानी कि दस हज़ार रुपये इसका शेयर है। सैक्रिफाई टू गेनिंग की एंट्री होती है हमारी एडमिशन के टाइम पर, तो यहाँ पर अगर एडमिशन हो रहा है तो सेक्रीफाइंग टू गेनिंग, तो यहाँ पर ऑफकोर्स ही बात है सेक्रीफाइंग रेशियो कितना हो गया, वन इस टू वन हो गया। तो वन इस टू वन में इसको डिवाइड करोगे तो आधा आधा हो जाएगा, तो पाँच हज़ार रुपये ईच दोनों को मिलेगा। क्लियर है बात, अच्छे से समझाया आई होप। अगर नहीं समझ में आया तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, वरना एक बार उसको फिर से देख लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यार, आगे बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर आ जाता है अपने गुडविल की बात आ जाती है थोड़ी सी, चलो गुडविल की बात देख लेते हैं। तो यहाँ पर आता है dash goodwill is the excess of desired total capital of the firm over actual combined capital of all partners. तो ये क्या होगा, प्रीमियम होगा, शेयर होगा, हिडन होगा, ओल्ड होगा। तो ऑफकोर्स ही बात है, ये जब भी आप पढ़ोगे तो यहाँ पर अपन लोग हमेशा पूरा माइनस करते हैं पूरे शेयर में से उस कंबाइंड कैपिटल को, तो यहाँ पर hidden goodwill is the right answer, ठीक है। प्रीमियम में ये सब नहीं होता। Dash account is prepared when partners decide to give effect to revaluation of assets and liabilities without affecting their book value. तो यहाँ पर भाई जो अकाउंट होता है जब पार्टनर जो होते हैं रिवैल्यूएशन करते हैं एसेट्स और लाइबिलिटीज़ का। अगर क्वेश्चन सिर्फ यहाँ तक होता तो देखो क्या होता, तो यहाँ पर revaluation, memorandum revaluation, memorandum suspense, none of the above, ये तो हो ही नहीं सकता, मेमोरेंडम सस्पेंस भी नहीं हो सकता। अब बचते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन। तो अगर क्वेश्चन सिर्फ यहाँ तक होता, यहाँ पर लास्ट लाइन नहीं दी होती, तो मैं यहाँ पर रिवैल्यूएशन अकाउंट करता, पर क्योंकि without affecting their book value दिया है तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन, क्योंकि उसका यही मतलब होता है कि बुक वैल्यू को इफेक्ट नहीं करता। ठीक है, क्लियर है बात, आगे बढ़ते हैं। In case of retirement of a partner, अगर मेरा पार्टनर जो है वो रिटायर हो रहा है तो प्रॉफिट और loss of revaluation of assets and reassessment of liabilities is distributed among. जब भी मैं रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाता हूँ रिटायरमेंट के टाइम पर तो वो तीनों पार्टनर्स में बंटता है, क्योंकि तीनों ओल्ड पार्टनर्स होते हैं। एडमिशन के टाइम पर नया पार्टनर आ रहा होता है तो मैं ओल्ड पार्टनर्स में देता हूँ, पर यहाँ तो तीनों ही ओल्ड पार्टनर्स है तो तीनों में ही बचेगा, बटेगा मतलब तो सारे ऑल द पार्टनर्स में बटेगा। और कौन से रेशियो में, अगर ओल्ड पार्टनर्स है तो ओल्ड रेशियो ही यहाँ पर यूज़ होगा, तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। देखो मैं यहाँ पर डायरेक्टली क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ, मैं ऑप्शंस को भी बाद में ही देख रहा हूँ क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन हैं, ठीक है। लेकिन आपको ऑप्शंस को बहुत अच्छे से देखना है ताकि आपको एक हिंट लग जाए दिमाग में कि हाँ भाई ऐसे करते हैं।
नेक्स्ट तुम्हारा क्वेश्चन हो जाता है at the time of retirement of Mahesh, यानी कि महेश का कोई रिटायरमेंट हो रहा है, ठीक है भाई। Value of stock is given साठ हज़ार रुपये, साठ हज़ार रुपये उसका वैल्यू ऑफ स्टॉक गिवन है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है pass a journal entry when stock is found under valued by पंद्रह हज़ार रुपये। अब देखो यहाँ पर ध्यान से पढ़ोगे तो यहाँ पर फिर से बता देता हूँ, pass a journal entry when stock is under valued by, by का मतलब क्या हो जाता है कि यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये से कम हुआ है, और पंद्रह हज़ार रुपये से कम हुआ है इसका मतलब रिवैल्यूएशन में यही अमाउंट जाता है कि कितने से कम ज़्यादा हुआ है। तो मैं पंद्रह हज़ार रुपये डायरेक्टली यहाँ पर लूँगा, समझ में आ रहा है। तो पंद्रह हज़ार से कम हुआ है तो सिंपल सी बात है अंडर वैल्यू हुआ है। अंडर वैल्यू होना देखो बहुत अच्छे समझना इस कॉन्सेप्ट को, अगर अंडर वैल्यू हुआ है तो मेरे को उसको उठाना पड़ेगा। अगर मैं किसी भी एसेट की वैल्यू को उठाऊंगा, ऊपर करूंगा, क्योंकि वो अंडर हो गया ना, तो उसको ऊपर करना पड़ेगा। तो ऊपर करने के लिए यहाँ पर आपको रिवैल्यूएशन में उसको क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट करना पड़ेगा। अगर आप रिवैल्यूएशन में बाय स्टॉक करके इसको लिखोगे, क्योंकि क्रेडिट कर रहे हो तो बाय स्टॉक करके लिखना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा एसेट की वैल्यू, तो जर्नल एंट्री में क्या हो जाएगा, स्टॉक टू रिवैल्यूएशन। तो B is our right answer, stock to revaluation पंद्रह हज़ार रुपये। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। After transferring liabilities like creditors and bills payable in the realisation account, मैंने क्या किया है, क्रेडिटर्स और बिल पेबल्स को रियलाइजेशन अकाउंट में डाल दिया है। In the absence of any information regarding the payment such liabilities are treated as, ये तो बिल्कुल ही बेसिक है आपका, बिल्कुल डिसोल्यूशन में जब आप बनाते हो रियलाइजेशन अकाउंट, तो अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं दी जाती है तब भी आप फुली पे करते हो अपनी लाइबिलिटीज़ को। क्रेडिटर्स है पूरे पचास हज़ार के क्रेडिटर्स आप पेमेंट करोगे, यहाँ पर कुछ भी नहीं छोड़ते हो, ठीक है। आजकल इस बार क्योंकि सीबीएसई ने नया चीज़ निकाला था, तो सीबीएसई ने क्या बोला था कि भाई यहाँ पर आपको जो एसेट्स है उसकी भी फुल पेमेंट करना है, ठीक है। तो एसेट की अगर कोई इन्फॉर्मेशन दी उसकी भी फुल पेमेंट कर देंगे, तो ये चीज़ भी एक बार कंफर्म कर लेना, वैसे तो यही चीज़ होगी, ठीक है। In the event of dissolution of a firm, the partners personal assets are first applied for the payment of, of course ही बात है यार, आपको अगर, uh, सबसे पहले पर्सनल एसेट्स से उसकी पर्सनल लाइबिलिटीज़ जो होती है उसकी पेमेंट होती है, और हम लोग उसको करते भी हैं। तो यहाँ पर personal liabilities is the right answer. Firm liabilities बिल्कुल भी नहीं होगा, बोथ ए एन बी बिल्कुल नहीं होगा, प्रेफरेंस ये सब कुछ नहीं है, उसकी पर्सनल लाइबिलिटीज़ की ही पेमेंट यहाँ पर हो जाती है। Over firm's dissolution, a partner A took over 50% of a stock at a discount of 20% and book value of stock was 5 lakh रुपए। What was the value of stock taken? तो यहाँ पर बेसिकली यार यहाँ अपन को वैल्यू निकालना है। इसको करने का ये एक सिंपल मेथड है। इस क्वेश्चन को अगर आप करोगे, टी एस ग्रेवाल का ये क्वेश्चन है, आपको सिंपली बस एज इट इज़ पढ़ना है और करना है। अब partner took over 50% of the stock. अब स्टॉक का 50% ले लिया, स्टॉक की वैल्यू कितनी है, 5 लाख रुपए। तो मैं इसको धीरे धीरे करके आपको अच्छे से बताना चाहता हूँ। तो 5 लाख रुपीज़ का फिफ्टी परसेंट कितना होगा, फिफ्टी परसेंट निकाल लो ज़रा, तो फिफ्टी परसेंट कि फाइव अपॉइंट टेन। अच्छा चलो ठीक है, अच्छे से करवाता हूँ। तो ये कट गया तो फाइव अपॉइंट टेन हो गया, इसको किया तो फाइव फाइव तो ट्वेंटी फाइव यानी कि ढाई लाख रुपये हो गया, ठीक है। तो पाँच लाख का आधा ढाई लाख हो गया। मैंने सबके हिसाब से बताना पड़ता है इसलिए मैंने पूरा बताया। तो ढाई लाख रुपये हमारा हो गया। अब इस पर इसने क्या बोला है कि ढाई लाख रुपये जो आपका आया है at a discount of twenty percent, तो आपको ढाई लाख रुपये जो है उसको तो आपने लिया, लेकिन कितने डिस्काउंट पे लिया, बीस परसेंट के डिस्काउंट पे लिया। तो बीस परसेंट का डिस्काउंट टू बाई टेन हो जाएगा, ट्वेंटी का जो ज़ीरो था नीचे का ज़ीरो कट गया, तो इसको इससे काटा तो कितना हो जाएगा, पच्चीस टू फिफ्टी थाउजेंड। तो पचास हज़ार के डिस्काउंट पे लिया, ढाई लाख का स्टॉक लिया पचास हज़ार के डिस्काउंट पे, तो कितना हो गया, दो लाख रुपये। तो दो लाख रुपये इज़ योर राइट आंसर, तो C is your right answer, ठीक है। न्यूमेरिकल्स में आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है पूरे ऑप्शन पढ़ने की, आप डायरेक्टली सॉल्व करो, आंसर निकाल के मार्क कर दो। The balance of share forfeiture account can be use to provide discount at the given time of reissue, writing of preliminary expenses, writing of bad debts, none of the above. तो ऑफकोर्स ही बात है यार, यहाँ पर आप बैड डेट्स तो यहाँ पर ख़त्म करते नहीं हो। आपने देखा होगा जब भी आप शेयर फोरफीचर की एंट्री करते हो, या फिर इसका मैं बोल सकता हूँ हाँ शेयर फोरफीट करते हो जब भी आप, तो आप जो टू शेयर फोरफीचर करते हो उसको आप यूज़ करते हो जब आप डिस्काउंट दे रहे होते हो रीइशू के टाइम पर। तो ऑफकोर्स ही बात है यहाँ पर ए जो है आपका राइट आंसर हो जाता है। बिल्कुल ही कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन हो जाता है, यहाँ पर जल्दी से देखते हैं। तो यहाँ पर जाता है Amox limited is registered with a capital of दस लाख रुपए के equity share of ten rupees each. Six lakh के जो इक्विटी शेयर्स हैं वो सब्सक्रिप्शन के लिए ऑफर किए गए हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा मतलब की चीज़ है। Applications were received for six lakh, तो यहाँ पर कोई भी ओवर सब्सक्रिप्शन नहीं है, सबसे पहले बात ये सही है बात है। All calls were made except, all calls were made and amount was duly received except final call of दो रुपये ऑन एट्टी थाउजेंड शेयर्स। मुझे सारे पैसे मिल गए, बस मुझे दो रुपये नहीं मिले हैं अस्सी हज़ार शेयर्स पे। What will the amount of share capital shown in the balance sheet. तो यहाँ पर बैलेंस शीट के शेयर कैपिटल में मैं क्या अमाउंट शो करूँगा, सब जानते हैं। अगर आपको बेसिक्स भी पता है ना, इसमें आपको बैलेंस शीट नहीं भी पता, बेसिक्स भी पता, आप इस क्वेश्चन को कर लोगे। भाई सिंपल सी बात है, आपको जितना पैसा मिला है उसमें से आप जितना भी कॉल इन अरियर्स हुआ है, इसको अपन कॉल इन अरियर्स ही बोलेंगे क्योंकि मेरे को अस्सी हज़ार शेयर पे दो रुपये नहीं मिला, उसको उससे माइनस कर दो, आपके पास आंसर आ जाएगा। कैसे करोगे मैं बता देता हूँ। पहले थोड़ा सा वो करना पड़ेगा, स्पेस लेके आ रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर छः लाख शेयर से छः लाख पर मुझे सौ रुपये का एक, छः लाख टोटल थे और दस रुपये का था, यानी कि साठ लाख हो गए, ठीक है। तो साठ लाख था मेरा टोटल कैपिटल, इसमें से मुझे अस्सी हज़ार पे दो रुपये नहीं मिले, अस्सी हज़ार इंटू दो करो एक लाख साठ हज़ार रुपये, एक लाख साठ हज़ार रुपये मुझे नहीं मिले, माइनस कर दो, आंसर आपके पास अपने आप ही जाएगा। तो यहाँ पर इसका आंसर तुम लोग ही मुझे बता दोगे, ठीक है। तो बिल्कुल तुम लोग सही हो, that the right answer is B option, that is fifty eight lakh forty thousand. Clear है, आगे बढ़ते हैं।
ट्वेंटी फोर्थ पे चलते हैं। Shares for consideration other than cash can be issued at, यानी कि अगर आपने शेयर्स अदर देन कंसिडरेशन पे करे हैं और आपने यहाँ पर इशू करें, ठीक है, तो अगर आपने एक मशीनरी परचेज करी है और उसके लिए अगर आपने शेयर्स को यहाँ पर दिया हुआ है तो आप किस पे इसको इशू कर सकते हो, par, premium, discount, both A and B. हम सब लोग बचपन से जानते हैं शेयर्स को आप पार पे भी कर सकते हो, प्रीमियम पे भी कर सकते हो, लेकिन डिस्काउंट पे कभी इशू नहीं कर सकते। तो यहाँ पर D is the right answer, that is both A and B. Next हमारा क्वेश्चन आता है अरिहंत लिमिटेड। तो यहाँ पर अरिहंत लिमिटेड जो है, तो यहाँ पर उसने इशू किया है, कितना इशू किया है, आठ हज़ार जो डिबेंचर्स हैं ट्वेल्व परसेंट के वो इशू करे हैं सौ रुपये ईच के, एंड यहाँ पर वो रिडीमेबल हो रहे हैं फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में। देखो बहुत इंपॉर्टेंट है कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन। आठ हज़ार के, देखो यहाँ पर लिखता भी जाता हूँ, आठ हज़ार के यहाँ पर सौ रुपये के हिसाब से डिबेंचर हैं जिस पर मेरा फाइव परसेंट का रिडम्पशन का प्रीमियम भी है, और यहाँ पर पाँच इक्वल इंस्टॉलमेंट में रिडीम हो रहे हैं, यानी कि ड्रॉ ऑफ लॉट्स का क्वेश्चन है, पहले बता देता हूँ, ठीक है, ड्रॉ ऑफ लॉट्स का क्वेश्चन है। उसके बाद फिर first redemption to be made on thirty first March two thousand twenty one, इससे मुझे कोई मतलब नहीं है। The company complied with legal requirements, okay ठीक है, calculate amount which is required to be legally invested. देखो इसमें लास्ट वर्ड में हमको समझ में आ रहा है इन्वेस्टेड, यानी कि बेसिकली आपको कितने की इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। अब बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात को, अगर मैं यहाँ पर अ, अगर मैं यहाँ पर डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व बना रहा होता, डी आर आर क्रिएट कर रहा होता, तो डी आर आर हमेशा टोटल अमाउंट पे क्रिएट होता है, यानी कि आठ हज़ार इंटू सौ रुपये का मैं पच्चीस परसेंट या फिर हंड्रेड परसेंट जो भी दिया होता, अगर इस क्वेश्चन में कुछ नहीं दिया तो मैं पच्चीस परसेंट लगाता डी आर आर क्रिएट करने के लिए। लेकिन जब मैं डी आर आई क्रिएट करता हूँ, that is debenture redemption investment, तो वो हमेशा पंद्रह परसेंट होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन क्या था, पंद्रह परसेंट मैं इसका डायरेक्टली निकाल देता, आठ लाख का पंद्रह परसेंट निकालता, दो लाख रुपए आता, मेरा सही आंसर आ जाता। बट भाई यहाँ पर बहुत ध्यान से तुमको ये समझना है कि यहाँ पर फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट बोल दिया, यानी कि मुझे रिडम्पशन फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट में करना है, यानी कि आठ हज़ार का आ, कितना, आठ लाख रुपए, तो आठ लाख रुपए को मुझे फाइव इंस्टॉलमेंट्स में ख़त्म करना है। फाइव से डिवाइड करोगे कितना हो जाएगा, फाइव वन ये हो जाएगा बेसिकली तुम्हारा आंसर। देखो मैं इसका आंसर इरेज करके कर रहा हूँ, ठीक है, तो ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा एक लाख साठ हज़ार। अगर तुम देखोगे तो एक लाख साठ हज़ार तुम्हें हर एक एक इंस्टॉलमेंट पे देना है। तो हमेशा जो डी आर आई है वो इंस्टॉलमेंट के हिसाब से ही बनता है, यानी कि तुम एक लाख साठ हज़ार का पंद्रह परसेंट निकालोगे तब तुम्हारा आंसर आएगा। तो यहाँ पर मैं कैलकुलेटर का यूज़ करूँगा भाई, इतना सारा मैं सिक्सटीन इंटू फिफ्टीन, तुम शायद ट्रिक जानते होगे, तो मैं सिक्सटीन इंटू फिफ्टीन करूँगा तो टू फोर्टी, यानी कि बेसिकली चौबीस हज़ार will be your right answer, क्योंकि यहाँ से ये भी तो कट जाएगा ना, तो जो भी आंसर आएगा तुम्हारा चौबीस, फिफ्टीन इंटू सिक्सटीन करोगे तो दो सौ चालीस इंटू दो जीरो और बढ़ा दो, चौबीस हज़ार रुपये तुम्हारा आंसर हो जाएगा। क्लियर है बात, बहुत ही ईजी है ये चीज़। आगे बढ़ते हैं।
If debentures are issued at premium, अगर मैं डिबेंचर्स को प्रीमियम पर इशू कर रहा हूँ, they can be redeemed at par, premium, both A and B, can't be redeemed. तो कांट बी रिडीम्ड तो हो नहीं सकता, लेकिन यहाँ पर अगर मैंने इशू करे हैं डिबेंचर्स को प्रीमियम पर तो रिडम्पशन पार पे भी हो सकता है, प्रीमियम पे भी हो सकता है, ये हम सब लोग जानते हैं। तो both A and B is your right answer. आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ते हैं तो जाता है firewall agreed to pay purchase consideration of एक लाख तीस हज़ार रुपये by issuing full, uh, fully paid debentures of सौ रुपये एट एक सौ बीस रुपये। How many debentures are issued? बहुत ईजी है, अपन को यहाँ पर परचेज प्राइस देखना है तो एक लाख तीस हज़ार रुपये के डिबेंचर्स हैं, ठीक है, by issuing fully paid hundred at, अब एक सौ बीस रुपये के तो एक सौ बीस रुपये से इसको डिवाइड कर दो बस, तो यहाँ पर तेरह, अ, हज़ार, हाँ ठीक है, तेरह हज़ार डिवाइडेड बाई बारह, तो मैं इसको कैलकुलेटर से कर लेता हूँ, तुम लोग भाई प्लीज़ कैलकुलेटर यूज़ मत करना। तो हो जाएगा अपना वन ज़ीरो एट थ्री कुछ आ रहा है मेरा answer, one zero eight three point three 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 आ रहा है। तो यहाँ पर तो यार वन ज़ीरो एट थ्री ही मैं लेकर के चलूँगा। वैसे तो इन लोगों ने थोड़ा सा गलत किया है, इन लोगों ने दोनों आंसर दे दिया है यहाँ पर, तो बंदा क्या करे, राउंड ऑफ करे कि वही रखे, तो ये एक थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो जाएगा। तो अगर मैं देखूँ तो one zero eight three point three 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 मेरा आंसर आ रहा है, तो मैं इसी पर ही चलूँगा, तो ए तुम्हारा राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है बात, उसको राउंड ऑफ करने की ज़रूरत ही नहीं है भाई, वो उसकी गलती है, वन ज़ीरो एट फोर मत करना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, स्टाफ वेलफेयर एक्सपेंसेस। तो यहाँ पर जो स्टाफ वेलफेयर एक्सपेंसेस हैं वो किस में तुम्हारे इंक्लूड होने वाले हैं, तो यहाँ पर cost of material consumed, revenue from operations, employee benefit expense. तो यार देखो बहुत सिंपल सी बात है, स्टाफ किससे रिलेटेड है, एम्प्लॉय से रिलेटेड है, तो यहाँ पर तुम्हारा करेक्ट आंसर हो जाएगा एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस। क्लियर है बात, आगे बढ़ते हैं। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है जहाँ पर दिया हुआ है ये वाला जो ट्वेंटी नाइन्थ वाला क्वेश्चन है, यहाँ है from the following information calculate other income. तो हमको अदर इनकम को कैलकुलेट करना है। यहाँ पर हमको सेल ऑफ द प्रोडक्ट दिया गया है, सेल ऑफ सर्विसेज दिया गया है, कमीशन रिसीव्ड दिया गया है, एक्साइज पेड दिया गया है, डिविडेंड फ्रॉम इन्वेस्टमेंट दिया गया है, और इसके बाद हमको कैलकुलेट करना है। अब बहुत सारे बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज आएंगे, पर यार देखो उसको सिंपल करने का तरीका क्या है कि आपको अदर इनकम का मतलब पता होना चाहिए। अदर इनकम का मतलब होता है कि जो भी आपके बिजनेस की मेन एक्टिविटी होती है उसको छोड़ करके, मेन एक्टिविटी को छोड़ करके जहाँ से भी आपके पास पैसा आता है उसको आप अदर इनकम्स में लेकर के आते हो। तो अगर मैं यहाँ पर ध्यान से देखता हूँ तो सेल ऑफ द प्रोडक्ट तो भाई मेरी मेन एक्टिविटी होती है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी होती है। सेल ऑफ सर्विसेज भी मेरी ऑपरेटिंग एक्टिविटी होगी। कमीशन रिसीव्ड, अब देखो यार मैंने कुछ चीज़ बेची होगी उससे मुझे कमीशन मिला होगा, तो यहाँ पर ये बिल्कुल ही बिल्कुल हमारी अदर इनकम में आ जाता है। तो एक लाख बीस हज़ार रुपये मेरी अदर इनकम में जाएगा। अब एक्साइज ड्यूटी की बात करता हूँ तो एक्साइज ड्यूटी तो आ नहीं सकता क्योंकि पे किया है, तो इनकम में कैसे ही आएगा। डिविडेंड फ्रॉम इन्वेस्टमेंट, यस, यहाँ पर जो डिविडेंड फ्रॉम इन्वेस्टमेंट है वो भी हमारी जो है अदर इनकम कहलाएगी क्योंकि वो हमको कहीं इन्वेस्ट करके पैसा मिला है। तो यहाँ पर ऑफकोर्स ही बात है, इन दोनों को हम प्लस कर देंगे तो एक लाख चालीस हज़ार यानी कि जो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा वो यहाँ पर बिल्कुल ही बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
Security premium reserve is shown on the liability side in the balance sheet under, under the head. तो यार ऑफकोर्स ही बात है, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व एक रिजर्व है, तो वो कहाँ पर शो किया जाएगा? Reserve and surplus, general reserve, share capital, current liabilities. तो यहाँ पर देखो करंट लाइबिलिटीज तो हो नहीं सकता, शेयर कैपिटल हमारा हो नहीं सकता है, जनरल रिजर्व हमारा हो सकता है क्योंकि वो एक रिजर्व है, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। The correct answer is reserves and surplus, उसके अंदर ये चीज़ शो हमारी होती है। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। थर्टी फर्स्ट पे जाते हैं अपन लोग, तो थर्टी फर्स्ट में अपन को दिया गया है revenue from operations on thirty first March is पंद्रह लाख रुपए and on thirty first March two thousand twenty is बारह लाख रुपए, यानी कि करंट ईयर का जो है पंद्रह लाख है और प्रीवियस ईयर का हमारा कितना है, बारह लाख है। ठीक है, पहले पहले लिख लिया था, अ, लगाने के लिए कि यहाँ पर लॉजिक क्लियर हो जाए। Then what will be the percentage change in revenue from operations. तो percentage change in revenue from operations क्या होगा? तो ये बेसिकली तुम्हारा कंपैरेटिव का क्वेश्चन है। अब कंपैरेटिव का क्वेश्चन करना है तो सबसे पहले इनका चेंज निकालो। तो परसेंटेज, पहले परसेंटेज चेंज निकालने के पहले चेंज तो निकालना पड़ेगा ना। तो यहाँ पर पंद्रह लाख में से बारह लाख को माइनस कर दो तो कितना आ गया, तीन लाख रुपये आ गया। अब याद रखना हमेशा जो अपना एब्सोल्यूट चेंज आता है जो कि तीन लाख रुपए आया है, इसको हम हमेशा प्रीवियस ईयर या फिर ओपनिंग जो अपना ईयर होता है ना उससे डिवाइड करते हैं। तो बारह लाख रुपए हमारे यहाँ पर ओपनिंग ईयर है, तो बारह लाख से मैं डिवाइड कर दूंगा, कितना हो जाएगा ये three one one upon four आ जाएगा। अब याद रखना क्योंकि हमको परसेंटेज में निकालना है तो इंटू हंड्रेड कर देंगे, तो ये हमारा फोर से डिवाइड करोगे तो पच्चीस परसेंट हमारा आंसर आ जाएगा। इसको आप कंपैरेटिव में देख सकते हो, बहुत ही ईजी फॉर्मूला है। तो यहाँ पर अपना फिफ्टी परसेंट यानी कि ए जो है, सॉरी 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 ट्वेंटी फाइव परसेंट, मैंने वो कर दिया, वन बाई फोर को उससे करोगे तो ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आ जाता है हमारा which of the following is not an objective of comparative statement analysis. Comparative statement का कौन सा ऑब्जेक्टिव नहीं होता है? तो to compare the data, to compare with other firms and industrial data, to जज the financial instability, to help in forecasting and planning, understand complex data in simplified manner. तो देखो यार ये वाला पॉइंट तो होगा ही होगा क्योंकि यहाँ पर अपन कॉम्प्लेक्स डेटा को सिंप्लीफाइड मैनर में कर रहे हैं। To help in forecasting and planning, of course अगर आपके पास कंपैरेटिव डेटा होगा आप फोरकास्ट कर सकते हो। To compare with other firms and industrial data ये भी होगा क्योंकि आप कंपैरिजन तो करोगे, इसलिए तो आप कंपैरेटिव का यूज़ कर रहे हो। बट टू जज फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, यहाँ पर मेरे को डाउट आ रहा है, क्यों? क्योंकि भाई ये तो अपने रेशियोज से आता है ना, रेशियोज के थ्रू आता है, क्योंकि अपन को फाइनेंशियल कोई भी इंस्टेबिलिटी देखना अपन रेशियोज का यूज़ करेंगे। पर यहाँ पर कंपैरेटिव का सिंपल मतलब होता है डेटा को कंपेयर करके फ्यूचर में वो हमारी हेल्प करता है। तो करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा जो कि रॉन्ग है। नाउ नेक्स्ट हो जाता है अपना थर्टी थ्री वाला question, that is if net revenue from operations is एक लाख बीस हज़ार रुपये, cost of revenue from operation is चालीस हज़ार रुपये एंड ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस आर बीस हज़ार रुपये, what will be the percentage of operating income on net revenue from expenses. तो यहाँ पर बेसिकली ये ऑपरेटिंग जो अपना एक्सपेंसेस है, ऑपरेटिंग रेशियो वाला क्वेश्चन है। कैसे करेंगे इसको, बहुत ही ईजी है। देखो यहाँ पर सबसे पहले अपन को cost of revenue from operation दिया गया है, दैट इज सी ओ जी एस।
Okay okay okay, net revenue from operation C O G S अपन को दिया गया है और इसमें अपन को ऑपरेटिंग जो है प्लस करना पड़ेगा, यानी कि C O G S plus operating अपन प्लस करेंगे ऑपरेटिंग, और यहाँ पर इसको डिवाइड कर देंगे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से और इंटू कर देंगे हंड्रेड, हमारे पास आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर अगर मैं चालीस हज़ार और बीस हज़ार को प्लस करूँगा तो साठ हज़ार, डिवाइड करूँगा एक लाख बीस हज़ार से तो कितना हो जाएगा यहाँ पर आंसर आ जाएगा वन बाई टू और इंटू कर दूंगा हंड्रेड, तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा फिफ्टी परसेंट। अगर नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से देख लेना, फॉर्मूला लगा करके तुमको समझ में आएगा। सी हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। Normally absolute ratio is further refinement of liquid और quick ratio, which of the following considered fairly satisfactory. तो अगर आपने थोड़ा बहुत भी ये वाला चैप्टर पढ़ा है तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर जो बी है वो राइट आंसर है, that is zero point five is to one. ये बिल्कुल थ्योरी का क्वेश्चन है, इसमें समझने वाली ज़्यादा कोई बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं। The dash measure the activity of a firm's inventory. Firms की इन्वेंट्री का कौन करता है? Average collection period, inventory turnover, okay inventory की स्पेलिंग गलत है, लिक्विड रेशियो, करंट रेशियो। तो करंट और लिक्विड तो हो नहीं सकता, यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो, जो कि मेजर करता है activity of firm's inventory. Next चलते हैं यार हम लोग, नेक्स्ट में जाता है हमारा what is the inventory turnover ratio, the following is given, C O G S, closing inventory and opening inventory. बहुत ही ईजी क्वेश्चन, आपको डायरेक्टली इन्वेंट्री टर्नओवर का फॉर्मूला लगाना है। C O G S that is only your cost of goods sold, that is cost of revenue from operation, एक ही बात है। तो डेढ़ लाख है और यहाँ पर एवरेज इन्वेंट्री दी गई है, तो मैं सी ओ जी एस को यानी कि डेढ़ लाख को डिवाइड कर दूंगा एवरेज। एवरेज इन्वेंट्री का मतलब क्या होता है कि आपको opening plus closing divided by two करना पड़ेगा। तो आप साठ प्लस बीस करोगे अस्सी आएगा, उसको डिवाइड बाय टू करोगे तो चालीस हज़ार आ जाएगा, तो ये चालीस हज़ार हो जाएगा। ठीक है, अब मैं यहाँ पर चालीस हज़ार का एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ओके फोर वन ज़ा फोर थ्री ज़ा। अब मैं एक बार ऑप्शन देख लेता हूँ, तो ऑप्शन में three times, two point one four times, one point five times और फोर टाइम्स दिया गया है। तो अब मेरा थ्री आंसर आ रहा है तो मैं डायरेक्टली थ्री टाइम्स कर दूंगा, उससे ज़्यादा मुझे दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं तो आ जाता है A B C limited is a financial company which provides loan and invested into shares. तो यहाँ पर ए बी सी लिमिटेड एक फाइनेंस, फाइनेंशियल कंपनी है जो कि लोन प्रोवाइड करती है और शेयर्स में इन्वेस्ट करती है। ठीक है, ये इसका मेन काम है। At the end of the year company received पचास हज़ार रुपये interest on loan, where will be the amount of interest presented. यानी कि यहाँ पर अपन को क्या बताना है कि अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट कहाँ आएगा, वो इन्वेस्टिंग में आएगा, फाइनेंसिंग में आएगा, ऑपरेटिंग में आएगा। देखो अगर ये एक फाइनेंशियल कंपनी नहीं होती तो ये ऑफकोर्स ही बात है, कोई भी कंपनी होती है वो फाइनेंस में ही डालती है, तो तुम लोग का आंसर शायद फाइनेंस आ रहा होगा, पर क्योंकि एक फाइनेंशियल कंपनी है तो उसका तो काम ही है भाई लोन देना, इंटरेस्ट रिसीव करना, तो वो इसका मेन काम हो गया। यानी कि इसके लिए एक तरीके से जैसे कि बाकी के बिजनेस सेल करते हैं, तब सेल करते हैं तो वो क्या होती है, उनकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी होती है। वैसे ही जब ये लोग करते हैं तो इनके लिए क्या हो गया, इंटरेस्ट लेना एक ऑपरेटिंग एक्टिविटी हो गई। तो सिंपल सी बात है, ये जो है थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट आएगा, that it's an operating activity, क्योंकि फाइनेंशियल कंपनी है। थर्टी एट्थ पे चले जाते हैं। थर्टी एट वाले पे क्या हो जाता है, for a company manufacturing garments, procurement of raw materials, incurrence, manufacturing, sale of garments classified as. तो अगर एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, वो रॉ मटेरियल का यूज़ कर रही है, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस लगा रही है और गारमेंट्स को सेल कर रही है, तो ये उसकी ऑफकोर्स ही बात है इन्वेस्टिंग एक्टिविटी नहीं होगी, ये उसकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी हो जाएगी। प्लीज़ लॉजिक को अच्छे से क्लियर रखना है अपन को। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं तो आ जाता है mention the net amount of source और use of cash when a fixed assets having a value of एक लाख बीस हज़ार is sold at a loss of चालीस हज़ार रुपये in term of cash flow. Course ही बात है यार, हम लोग ये वाला एडजस्टमेंट कितनी बार कर चुके हैं, ये इतना ईजी है ना, इसमें तो डेप्रीसिएशन भी नहीं दी गया। आपको क्या करना है, एक हज़-, एक लाख बीस हज़ार रुपये इसकी बुक वैल्यू थी और हमने उसको एक लॉस पे बेचा, तो लॉस करा होगा तो चालीस हज़ार का लॉस किया तो कितने पे बिकी, ऑफकोर्स ही बात है अस्सी हज़ार रुपये यहाँ पर जो है इसका सेल वैल्यू हो जाएगा। एक लाख बीस हज़ार की थी, चालीस हज़ार माइनस किया जो कि लॉस था, तो ऑफकोर्स ही बात है हमने उसको बेचा कितने पे, अस्सी हज़ार पे बेचा। तो थर्टी नाइन्थ का हमारा जो ऑप्शन है दैट विल बी सी। आगे बढ़ते हैं, अब हमारे कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग के क्वेश्चंस आने वाले हैं, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पर मैं आप सब लोग को क्या एडवाइस देना चाहता हूँ, जितने ही बच्चों को कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग नहीं बन रहा है, अभी भी उनको समझ में नहीं आ रहा कैसे पढ़ें, तो मैं तो बिल्कुल कहूँगा बिल्कुल मत पढ़ो। बहुत लास्ट में एक बार जो मेन मेन टॉपिक्स हैं वो टच करके चले जाना। इस पर भी हम एक वीडियो बना देंगे कि कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग के मेन टॉपिक्स क्या हैं। उसका रीज़न ये है क्योंकि यार वो एक तरीके का पार्ट भी है, जैसे आपने पार्ट बी में अपना अकाउंटिंग पढ़ा था, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पढ़ा था, वैसे यहाँ पर कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है। तो यार उसको करने जाओगे तो पता तुम बहुत टाइम वेस्ट कर जाओगे और दो तीन क्वेश्चन ही आने हैं उसके एग्जाम में। तो कोशिश करो कि या तो वो क्वेश्चन ही छोड़ के आ जाओ, स्किप कर दो उन क्वेश्चंस को, क्योंकि तुम्हें पचास में से चालीस क्वेश्चन करने हैं, तो वो तीन क्वेश्चन तुम स्किप कर सकते हो। और अगर तुमको नहीं वो तीन क्वेश्चंस पे भी फोकस करना है तो फिर भाई तुमको कंप्यूटर अकाउंटिंग पढ़ना पड़ेगा, जो कि अभी क्योंकि टाइम बहुत लिमिटेड है तो मैं नहीं बोलूँगा तुम बहुत ज़्यादा फोकस लगाओ कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग में। इससे बढ़िया बाकी का डोमेन अच्छे से कर लो, तुम्हारे आराम से नंबर आ जाएंगे। क्लियर है बात? तो अब यहाँ पर मैं कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग सॉल्व करने वाला हूँ। तो टू बी ऑनेस्ट मैंने भी ज़्यादा कुछ पढ़ा नहीं है कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग, बट क्योंकि मेरा आईपी सब्जेक्ट था मेरे क्लास इलेवेंथ में, तो ऑफकोर्स ये बात है मैं आराम से यहाँ पर कर सकता हूँ। तो dash means modifying the readymade software to suit the specific requirement of the user. तो यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम आएगा, कस्टमाइज सॉफ्टवेयर आएगा, रेडी टू यूज, टेलर्ड। तो यार देखो अगर तुमको नहीं भी पता ना कंप्यूटर अकाउंटिंग, तब भी देखो ध्यान से एक और बार क्वेश्चन को पढ़ते हैं। Dash means modifying the readymade software to suit the specific requirement of the user, यानी कि यूजर के हिसाब से मैं सॉफ्टवेयर बना रहा हूँ, तो इसको क्या बोलेंगे? ऑफकोर्स ये बात है कस्टमाइज सॉफ्टवेयर ही बोलेंगे। क्लियर है? बिल्कुल ईजी जाना है, इसमें कोई डिफिकल्टी नहीं होती है। Part of computer which interact with part of computer system which interact with computer through use of hardware and software is called, यानी कि हार्डवेयर भी यूज हो रहा है, सॉफ्टवेयर भी यूज हो रहा है, तो यहाँ पर क्या बोलेंगे? तो देखो यार यहाँ पर ऑप्शंस क्या दिए हैं, language processor, application software, procedure, human ware. देखो सिंपल सी बात है, अगर आप किसी से भी इंटरेक्ट कर रहे हो थ्रू हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर, कौन करता है? ह्यूमन ही करता है, तो यहाँ पर इसको ह्यूमन वेयर कहा जाएगा। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं।
अब आगे बढ़ते हैं तो जाता है identify the requirement of every computerise accounting. Computerise accounting का आ, क्या रिक्वायरमेंट होता है? अकाउंटिंग फ्रेमवर्क, ऑपरेटिंग प्रोसीजर। तो देखो यार, आपको अकाउंटिंग फ्रेमवर्क की भी ज़रूरत है, आपको इसी के साथ साथ क्या है ये ऑपरेटिंग प्रोसीजर की भी ज़रूरत है, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम भी लगता है, हर चीज़ लगती है। तो यहाँ पर 42 का आंसर क्या हो जाएगा? Both A and B. Clear है बात? तो बिल्कुल ही कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं तो आ जाता है which of the following is an accounting software. I hope so ये तो सबको ही पता होगा इसका answer. Notepad, Photoshop, Microsoft Office. अब देखो नोटपैड तो होगा नहीं, सबने यूज़ किया होगा। फोटोशॉप में तो भाई फोटो एडिट करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में तो अपना काम करते हैं, तो बचा क्या? टैली बचा, तो Tally is our right answer. अब आता है how many pre defined vouchers does Tally has. अब देखो यार, इस पर तुमको तुक्का ही मारना पड़ेगा या फिर स्किप करना पड़ेगा अगर तुमने नहीं पढ़ा होगा तो। मैं तुमको बता देता हूँ 23 वाउचर्स होते हैं, तो प्लीज़ इस चीज़ को याद रखना है, twenty two pre, twenty three pre defined vouchers होते हैं टैली में, ठीक है। तो ये तुमने एक चीज़ आज सीख ली। आगे बढ़ते हैं, the dash of previous year becomes the dash of current year. Okay, तो ये बड़ा अजीब सा लग रहा है। The closing balance of previous year becomes the opening balance, the opening balance either A B neither A और बी। देखो यार सिंपल सी बात है, अगर तुम प्रीवियस ईयर का बाय बैलेंस कैरिड डाउन लिखते हो तो वो अगले बार का टू बैलेंस ब्रॉड डाउन बन जाता है, यानी कि जो क्लोजिंग बैलेंस होता है वो ओपनिंग बैलेंस बन जाता है नेक्स्ट ईयर के लिए। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर जो ए है that is the closing balance of previous year becomes the opening balance of current year. तो यहाँ पर ये बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा। पता नहीं कैसे आ गया, ये बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन था इलेवेंथ क्लास का। Dash is a group of data which is interlinked and set of programs which helps the accessing the data. ABMS, CBMS, DBMS and EBMS. अगर तुम अपने टैली में कहीं पर भी पढ़ोगे या फिर तुमने थोड़ी बहुत भी आईपी पढ़ी हुई है तो यहाँ पर सिंपल सी बात है जो DBMS है वो करेक्ट ऑप्शन आता है। इसका मतलब होता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, और क्योंकि यहाँ पर डेटा की बात की गई है तो ऑफकोर्स ये बात है डेटाबेस से रिलेटेड होगा। तो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम ही होता है जिसमें ग्रुप ऑफ डेटा होता है, इंटरलिंक्ड होता है, सेट ऑफ प्रोग्राम्स होते हैं। बेसिकली ये डेटा को पूरा का पूरा मैनेज करता है। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। फोर्टी सेवेंथ क्वेश्चन आ जाता है। फोर्टी सेवेंथ क्वेश्चन में जाता है dash is a window which consist of various fields and spaces to fill the data. तो यहाँ पर क्वेरी हो सकता है, क्वेरी तो नहीं हो सकता क्योंकि क्वेरी क्या होता है उससे आप डेटा मंगवाते हो, तो यहाँ पर डेटा मंगवाने की बात नहीं की गई तो क्वेरी तो हो नहीं सकता, ठीक है, पहले ही मैं बता देता हूँ। टेबल, टेबल हो सकता है क्योंकि यहाँ पर टेबल में आप, अ, फिल करते हो डेटा को, ऑफकोर्स ही बात है। S Q L, S Q L तो हो ही नहीं सकता, वहाँ तो आप क्वेरी डालते हो, तो S Q L is a software, तो इससे वो नहीं हो सकता। फॉर्म्स, अब देखो यहाँ पर आपको दो जगह दिक्कत आ सकती है, या तो टेबल हो सकता है या तो फॉर्म हो सकता है, क्योंकि फॉर्म में भी भरा जाता है। पर इसने क्या बोला, is a window which consist of various field and spaces to fill the data. तो यहाँ पर एक तरीके का विंडो होता है, तो यहाँ पर सिंपल सी बात है फॉर्म्स जो होता है is the right answer here, क्योंकि यहाँ पर आप अच्छे से इस विंडो में पूरा का पूरा भर सकते हो, ठीक है। जैसे सेव टू विंडो फॉर्म, फॉर्म की एक विंडो होती है, मतलब समझ में आ रहा है, ऐसे करके आप इसको देख सकते हो।
फोर्टी एट्थ वाला क्वेश्चन करते हैं। For a complete view of data which is stored across various tables the user is required to execute queries based on SQL, search the data tables in DBMS. अब देखो यार, अगर तुम नॉन कंप्यूटर वाले हो ना, तुमको कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा, मैं तुमको समझाने की कोशिश करता हूँ ये क्वेश्चन को। अगर तुमको पूरा का पूरा डेटा देखना है जो कि तुम्हारी बहुत सारे टेबल्स में स्टोर है, ठीक है, अगर तुमको उसको देखना है तुम कैसे करोगे, तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर एक एसक्यूएल की क्वेरी लगती है, दैट इज़ तुम्हारा पूरा का पूरा तुम्हारा डेटा जो तुम्हारे सामने आ जाता है, ठीक है। तो एसक्यूएल थोड़ा बहुत यूज़ किया होगा। Sir data in DBMS ऐसे नहीं होता है, आप एसक्यूएल का यूज़ करते हो, उसमें क्वेरी डालते हो, क्रिएट टेबल ऐसे करके, मुझे थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है, क्रिएट टेबल टेबल नेम करके ऐसे करके पूरा था, उसे आप क्रिएट करते थे और फिर आप व्यू भी कर सकते हो, ठीक है, ये हो जाता है। नेक्स्ट हो जाता है फोर्टी नाइन्थ वाला क्वेश्चन। तो फोर्टी नाइन्थ वाला क्वेश्चन क्या हो जाता है, what happens when there is a change in source data of an electronic spreadsheet. तो अगर आप स्प्रेडशीट की बात करते हो, दैट इज शीट्स टाइप की, आपका एक्सेल की बात की जा रही है, तो अगर यहाँ पर अगर कोई भी सोर्स डेटा अगर चेंज होता है तो यहाँ पर क्या रिजल्ट्स रिकैलकुलेट करना पड़ेगा मैन्युअली या फिर वो अपने आप ही रिकैलकुलेट कर देगा। तो अगर आपने थोड़ा बहुत भी एक्सेल को यूज़ किया होगा तो अगर आप लोग उसमें कोई भी टेबल पे एक फॉर्मूला लगा देते हो, जैसे कि टू प्लस थ्री जो होता है वो कितना होता है, फाइव होता है। तो अगर आपने टू की जगह इसको फॉर एग्जांपल चेंज करके मैं इसको इरेज कर देता हूँ, तो इसको आपने क्या किया, इरेज कर दिया। ओके, इरेज बहुत धीरे धीरे हो रहा है बट कोई बात नहीं, ठीक है। अ, तो यहाँ पर इरेज करके आपने इसको फाइव कर दिया, तो फाइव प्लस थ्री कर दिया तो ऑटोमेटिकली आपका आंसर एट में कन्वर्ट हो जाएगा क्योंकि वो फॉर्मूला लगा हुआ है। तो यहाँ पर क्या करता है, एक्सेल जो होता है या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट होती है वो अपने आप ही रिजल्ट को ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करती है। अगर आपका सोर्स चेंज हो रहा है तो रिजल्ट अपने आप चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब फिफ्टियथ क्वेश्चन फाइनली हमारा आ जाता है। तो यहाँ पर फिफ्टियथ क्वेश्चन में क्या हो जाता है, in which method the amount of depreciation remain fixed over the life of the asset. यानी कि पूरी का पूरा डेप्रिसिएशन हमेशा फिक्स्ड होता है। तो हम सब लोग जानते हैं ये कौन सा होता है, पर एक बार पढ़ के बता देता हूँ। Written down value method, straight line method, ये आइदर ए नाइदर ए और बी। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन आएगा स्ट्रेट लाइन मेथड, जहाँ पर डेप्रिसिएशन हमेशा फिक्स्ड रहता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। पर जो रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड होता है ना, बहुत दिमाग खराब होता है, हर बार आपको बैलेंस कैरिड डाउन से यहाँ पर फिगर लेना पड़ता है। तो ऐसे करके हमने यहाँ पर पूरा का पूरा अपना जो मॉक टेस्ट है वो सॉल्व कर लिया है। अगर आपको हमारी और videos देखना है तो आप हमारी videos ये देख सकते हो। हमारी CUET 2023 की प्लेलिस्ट है जो कि हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन पे डाला होगा CUET प्लस बोर्ड्स के नाम से। यहाँ पर आप देख सकते हो सारी स्ट्रैटेजीज, प्रैक्टिस मटेरियल सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ये जो प्रैक्टिस शीट है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। और ऐसे ही और videos को देखने के लिए आप Commerciantalks को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी videos को लाइक करिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि सारे बच्चों की हेल्प हो और उनको भी ये फ्री कंटेंट अच्छे से अवेलेबल हो जाए। तब तक के लिए थैंक यू सो मच यार, आगे और videos में मिलते रहेंगे एंड तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।